जिससे ये रिफाइनरी, इसका जो सपना है, इस क्षेत्र के लोगों ने देखा था, आज पूरा होने जा रहा है, यहाँ पर रोजगार बढ़ेंगे, सम्रिद्धी बढ़ेगी, खुशाली बढ़ेगी, आज मानी प्रधान मंत्री जी के करकमलो द्वारा, ये शुब सौगा मगर संक्रांती की मीठी शिरुवात हम सबको मिलने जा रही है, राजिस्थान वासियो, भारत मा का तिलग करो सबचंदन अक्षद रोली से, आज तिरंगा उचा करदो इंकलाब की बोली से, एक पिष्ठ तुम और जोरदो भारत के उत्थान का, कौन रास्ता रोक सका है, जंजावत तूफान का, जी हां राजिस्थान के विकास का रास्ता खुल चुका है, देश के विकास का रास्ता खुल चुका है, और अब कितनी भी बाधाएं क्यों ना आएं राजस्थान और इस ख्षेतर का विकास तो होके रहेगा कदम कदम पे चट्टाने खड़ी रहें लेकिन जो चल निकले हैं दर्या तो फिर नहीं रुकते कदम कदम पे चट्टाने खड़ी रहें लेकिन जो चल निकले हैं दरिया तो फिर नहीं रुकते हवाएं कितना भी टकराएं आंधिया बनकर मगर घटाओं के परचम कभी नहीं जुकते मगर घटाओं के परचम कभी नहीं जुकते ऐसी ही है विकास की विजय यात्रा जो सवासो करोड भारतियों को एक साथ उजाला देती है बिना किसी भेध भाव के थोड़ा सा इस प्रोजेक्ट के बारे में परियोजना के बारे में आपको बताना चाहूंगी मैं जिसका अवलोकन कर रहे है मानिनी प्रधान मंद्री जी राजिस्थान के इतिहास में पहली बार राजिस्थान सरकार बाड में में एक रिफाइनरी और पेट्रो केमिकल कॉंप्लेक्स स्थापित कर रही है हमारे राष्ट्री के लिए विशेश रूप से राजिस्थान के लोगों के लिए ये बहुत बड़ा सपना सच होने जैसा है आजकल भारतवासी सपने देखते हैं, उमीदे करते हैं, आशाये रखते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि आशाये सत्य में परिवर्तित होके रहेंगी, क्योंकि माननी प्रधान मंत्री जी का अध्वितिये नेत्रत वो उसे प्राप्त है राजिस्थान वासियो, मानी प्रधान मंत्री जी ने देश के सवा सो करोड भारतियों के मन में विश्वास पैदा किया है देश की उमीदों को उडान का एक नया आस्मान दिया है, जब ये रिफाइनरी यहाँ पर खुल जाएगी तो कितने सारे रोजगार मिलेंगे, इसके बारे में सोचेगा सारा जनसमू उत्साह से भरा हुआ है, जैसे ही माननी प्रधान मंत्री जी मंच पर पधारे है जोरदार तालियों से उनके नाम के उद्धोश से हम उनका स्वागत करेंगे मंगल में आशीश आपके, शक्ती और सामर्थे हमारी, उचा है मन हिमालय साल, लंबी है अपनी तैयारी हम गौरव का गान करेंगे, मिट्टी का सम्मान करेंगे, हम भारत है, भारत हम में शक्ति काल में बस्ति करेंगे, यजा और विल्टी करेंगे, रख़ जटार्ची करेंगे वरत हम एंदाए रिजा हम एंपने बादान करेंगे इसलोड़ में आपके ठालमान कर दिए, आव में एंपके नाम्मार्णा पीजएश इस धर्ती के गौरवशाली इतिहाज संब्रध्य परंपरा संस्रिती को बनाए रख उसमें प्रगती और खुशाली के रंग भरने पधारे हैं आज स्वयम देश के प्रधान मंत्री हम भिदय से स्वागत करते हैं अभिनंदन करते हैं मानिनी प्रधान मंत्री जी आपका मारा पावणा पधारिया मारे देश बहुत बहुत स्वागत हैं मानिनी प्रधान मंत्री जी आपका इस महान गौरवशाली भूमी पर इस धर्ती के गौरवशाली तिहास संब्रिध परंपरा संस्कृती को बनाए रख उसमें प्रगती और खुशाली के रंग भरने आए हैं आज मानिनी प्रधान मंत्री जी हम भिदय से स्वागत करते हैं मानिनी या मुख्य मंत्री राजिस्थान शीमती वसुंधरा राजे मानिनी केंद्रिय पेट्रोलियम एवं प्राकृति ग्यायर स्कॉशल विकास एवं उद्यम शीलता मंत्री श्वी धर्मेंद्र प्रधान का और मंच पर उपस्थे सभी गढ़मान में माहन भावूं का वागत करते हैं जिस धर्ती के हृदय में अतिती सतकार के भाव भरे हो वो धर्ती देश के मानिनी प्रधान मंत्री जी के प्रती आदर भाव प्रकट करना चाहती है राजिस्थान की जनता की तरव से राजिस्थान की मुख्य मंत्री शीमती वसुंधरा राजे से हमारा और अब हम मानिनी श्री धर्मेंद्र प्रधान से अनुरोद करते हैं कि क्रिप्या मानिनी प्रधान मंत्री जी को आदर सम्मान का प्रतीक पगड़ी भेट करें साफा हमारा निवेदन है मानिनी श्री अमरा राम चौधरी राजस्वो मंत्री राजिस्थान सरकार से कि क्रिप्या मानिनी या मुख्य मंत्री राजिस्थान को चुनिरी भेट करें अतिति सथकार की बरंपरा और संस्कृती हर हृदय में यहाँ पर गुण्जाय मान है हमारा आगरा है मानिनी ये खान मंत्री राजिस्थान सरकार स्री सुरेंदरपाल सिंग स्हिप्या मानिनी श्री धर्मेंदिंप्रदान को शौल भेट करें उनका स्वागत करें मकर संक्रांती में सूर्य उत्तारायन में आ गया है और इधर विकास का सूरच मानिनी प्रधान मंत्री जी मानो स्वयम ही इस धर्ती को खुशाली का आशिरवात देने पधारे हो HPCR राजिस्थान रिफाइनरी इस गौरव धर्ती को नए साल का तौफा भी है और मकर संक्रांती की मीठी सौगाद भी इस शुप और सुनहली बेला में हमारा निवेदन है मानिनी ए खान मंत्री राजिस्थान शी सुरेंद्रपास सिंग्से की कृपिया स्वागत संबोधन दे बार्ड मेर की मरुधरा पर बहुँ परतीक्षित राजिस्थान रिफानरी के कार्या शुबारंब के इतिहासिक अफस्ट पर मंच पर विराजमान देश के 125 क्रोड लोगों के हिर्दय समराठ लोह पुर्ष कर्म योगी परधान मंत्री समानिय नरेंदर मोदी जी राजस्तान की युशरस्वी मुख्य मंत्री समानिय वसंद्रा राजय जी बारत स्टकार के पट्रोलियम एम प्रकति गैस मंत्री दर्मेंदर पबतान जी केंद्रिय मंत्री अधनिये अर्जुन मेगवाल जी, सीयार चोधरी जी, पीपी चोधरी जी, अधनिये गिजंदर शेखावजी, राजस्तान सरकार के सभी कैबिनेट के मंतरी गन, संसत मोध्यागन, राजस्तान के कोने कोने से पदारे हुए इतिहासिक बलके सक्षी बढ़ने पदारे हुए सभी समानित भाईयों और बहनों, आज का दिन राजस्तान के लिए इतिहासिक और स्वर्मिया है, राजस्तान के इतिहास का सबसे बड़ा 43,139 क्रोड का पुझी नवेश, आज रिफाइनरी के मादम से होने जा रहा है, मानने मुख्य मंत्री जी की दूरदर्ष्टा, मानने केंदर सरकार के हमारे पट्रोलियम मंतरी परदान जी के सयोग, और मानने हैं परदानमंत्री जी के अशीरवास से इस परियोजना में राजस्तान का लगबग 40 सजोर क्रोड रुपे की परियोजना में राशी की बचत होगी यह बाडमेर जिला जिसके अंतरगत खनिज तेल के अपार बंडार हैं गैस के पार बंडार हैं केर्ण्स इंडिया द्वारा 500 मिलियन टन खनिज तेज के बंडारन की परमानित किये जा चुके हैं 38 फिल्ड में ये सारा तेल उपलब्द है इतने बड़े तेल के बंडार को परसंस करने के लिए रिफानरी की महौत बड़ी वशक्ता थी जो आज ये सपना पूरा होने जा रहा है इस रिफानरी के साथ जो पैट्रो केमिकल कंपलक्स भी स्तापित होगा जिससे राजस्तान के पश्चमी क्षेतर के सभी जिलों जैसलमेर, जोदपोर, बिकानेर और दूसरे इनमें लगू दोग जो स्तापित होंगे और बहुत बड़ा एक इंडेस्ट्रिल लगू जोगों का हब बनेगा चार साल के इस नर्मान अवदी के अंदर यहां के लोकल जो लोग हैं उनको भी नर्मान समग्री, परवाइन से आएं, कच्चा माल, बहुत से होटल, बहुत से अन्याय सुईदाएं और बन्यादी सुईदाएं जैसे चिकिस्था, स्वास्था, शिक्षा के अंदर भी इस क्षेतर की काया पल्ट होगी और यह राजस्तान के आने वाले राजस्तान का एक मील का पत्थर साबत होगा मैं इस शुब अफसर पर मानिये परदान मंत्री जी का हिद्य की गहराईयों से स्वागत करता हूँ कि आपने इस किशन को यहां राजस्तान में आपके करकमलों से यह कारया शुबारंब होगा और इसके आने वाले समय में राजस्तान का आपने जो मान बढ़ाया है गौर बढ़ाया है राजस्तान हमारी यसस्वी मुख्य मंत्री जी के नेत्रतु में नए उचायों की तरफ जायेगा मैं यहां पदारे हुए सभी केंदर सरकार के मंतरियों का, राजस्तान के मंतरियों का, मुख्य मंतरी जी का, पुर्दान मंतरी जी का और इतनी बड़ी संक्या में राजस्तान के कोने कोने से पदारे हुए सभी यहां के नागरिकों का बेहन भाईयों का हिर्दे से स्वागत करता हूँ धन्यवाद जैहन जै भारत धन्यवाद मानिनी परिवर्तन की इस बयार में भारत की तिहास में पहली बार ऐसा हुआ जब पेचोलियम जैसा मंत्राले भी वरीबों और जन सामानी की सेवा में अनवरत लगा हुआ है भारत का युवा कौशल विकास कर रहा है मानिनी प्रधान मंत्री जी के इसी संकल्प को सिध्धी तक ले जा रहे हैं मानिनी के इंद्री पेचोलियम एवं प्राकृतिक गैस कौशल विकास एवं उद्यम शेल्दा मंत्री श्री धर्मेंद्री प्रधान हम आपसे आग्रह करते हैं मानिनी की कृप्या आपने करें इस बिचाल जनसभा में उपस्तित भारत के लोकोप्रिया प्रधान मंत्री विश्व के जननेता माननिया प्रधान मंत्री श्री नरंद्र मोधी जी माननिया मुक्षमंति रास्तान स्रीमती बसुंदर राजे शिन्या जी यहां उपस्तित तमाम नेत्रुत्वा इस बिचाल जनसभा में उपस्तित पश्चिम रास्तान के रास्तान के भाई और वेहनों भारत सरकार के और रास्तान सरकार के बरिष्ट अधिकारी मित्रगन मीडिया के मित्रगन मैं अब सभी को इस अईतिहाशिक पवित्र कार्यक्रम में स्वागत करता हूं मैं इस बीर भूमी को मारवाड की इस पवित्र धर्ति को प्रणाम करता हूं मित्रो मारवाड ये भूमी हैं जिनोंने भारत की इतिहाशिक धरोहर में अनेक योगदान किया है भारत की सामाजिक जीवन को भारत की संपरनता को भारत की संपरभुता को मारवार के बीना कलपना नहीं किया जा सकता है मारवार देश को अनेग चीज दिया है लेकिन मारवार अनेग दिनों से कई चीजों से बंचित था मैं इस पवित्र भूमी को इसलिए प्रणाम करता हूँ मित्रो माधर्ती ने इस भूमी में तेल दिया है ग्यास दिया है, लिगनाइड दिया है इस भूमी ने, माधर्ती ने, प्रकुर्ती माता ने पश्ची मरास्तान में बिशेस करके बारमेर और जैसे मेर में उर्जा सोवर सक्ती से अपार संभा बना दिया है सोलार एनर्जी दिया है उइंड पावार पवन की आधारित उर्जा की संभा बना दिया है तेल ग्यास सोलार उइंड लिगनाइट की ये पांचों को मिलाए परजान मंत्री जी कहते हैं हमारे सब्भेटा में सक्ति के लिए साथ रद चाहिए अस्व मेज़ के लिए साथ रद चाहिए इसे बढ़िया क्या बात हो सकती है इस जीले में साथ में से पांस रद है ये तो निया भारत की सक्तिपीट है एही सक्तिपीट को मैं परणाम करता हूँ मित्रों आज इसी लिए सुब घड़ी है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कर्पोरेशन की रास्तान रिफाइनरी लिमिटेड की काम सुबारंब होगा काम सुबारंब होगा नो मिलियन टन क्यापाशिटी की भारत में सस्ती और ठिकाव उर्जा बारत की हर एक घर को उन्होंने जिम्मारी लेने के बाद ठान लिया था भारत की समान ने लोगों को उर्जा से बंचित नहीं कर सकते हैं 2017, December 31 तक भारत में कोई गाउं नहीं है, जिस गाउं में माने ने परधान मंतरी जी की ने तुर्तों में बिजली ना पहुंचा हो. ये परधान मंतरी जी की कल्यानकार योजना की पराकास्टा है. हमने पढ़ किया है 2018 आते आते भारत की चार करोड गाओं में बिजली पहुँचाएंगे 166 पहुँचाएंगे LPG पहुँचाएंगे आज इसलिए ये जो इतिहाची कारेकरम हो रहा है ये जो प्रकल्प की प्रायजन की सुभारम क्या जा है 33,000 करोड रुप्या की निवेस में पहली बार देश में रिफाइनारी और पेट्रोकेमिकल कमप्लेक्स पहली बार मित्रों अनेक रिफाइनारी बनी है भारत में रिफाइनारी बनी है बाद में पेट्रोकेमिकल जूडी है आप लोग सोभाग या साली हो परदान मंत्रीजी को जब ये पता चला उन्होंने रूची लेकर योजना बनाई समय के हिसाब से बनाई आज इसलिए हमने कोई सिलानयास के लिए मानने परदान मंत्रीजी को यहाँ इनती नहीं किया पाने के लिए आपके गरिमा मय उपस्तिती आज से 500 करोड रुपया की काम हमने योजना बना के रखिये आज से ओ काम सुरू हो जाएगी आने बाले दिनों में इस रिभाई नायरी को समय की पहले 2022-23 के हमने लक्षया रखा है यहां हमने उसको पूरा करना है पेट्रो केमिकाल कॉंपलेक्स बनेगी पेट्रोल, डीजेल, खिरोशीन, एल्पीजी बनने के बाद प्लास्टिक के उपकरम बनेगे टेक्स्टाइल के उपकरम बनेगे यहां की बालोत्रा की लोग सूरत जाते हैं टेक्स्टाइलिश्टी में काम करने के लिए वहां की डाइंग इंडस्ट्री यहां भी पेट्रो केमिकल कॉंप्लेक्स, टेक्स्टाइल, प्लास्टिक, केमिकाल और शोज की नए दुनिया जुटेगी। यहां के इनकी उत्पादन खेत्र में 37,000 को रुप्या की अतिरीक्त निवेस हो रहा है। मित्रो आने वाले दिनों में 2-5 साल के अंदर इस इलाका में एक लाख करोल रुप्या की निवेस होने का योजना हमने बनाई है। हमने संकल्प किया है, हमने उसको सिद्ध भी करना सुरू किया है, यहां की लाखो नौजवानों को रोजगार मिलने की योजना बनेगी। मित्रों इतना ही नहीं, मान्य प्रधान मंत्री जिने एक अलग कोशल या बर्धन विभाग बनाई है, मेरे को सुभाग्या है उस विभाग की काम काज भी मेरे पास है। सेय वाले दिनों में यहां की नोजवान यहीं काम सिक पढ़ाई के साथ काम सिक रिफाइनाईरी टेखनोजी की बारे में सिक तेल, ग्यास, सोलार, उइंड ये सारे उरजा खेतर की बारे में जानकरी ले। एक विश्वविद्यार रास्तान सरकार ने बनाई है, मैंने प्रधामुख्यमंत्री जी को निवेदन किया है, उसकी एक क्यामपस बारमेर में भी खुले, हम पेट्रोलियम सेक्टर की लोग उसकी प्राटनर बनना चाहेंगे, रास्तान सरकार की शिक्षा में हम गुणबत्त लाना चाहेंगे, मित्रो इस इस इलाका में इस रेगिस्तान में अनेक पानी की संभा बनाए है, सरोष्वती नदी के इलाका इसे यहीं से सरोष्वती नदी जाती थी, पानी की बारे में यहां की जो खारा पानी है, हमने दिशेस कार्यद्वल बनाए है, टास्क पॉर्स ब योग बरास्तान सरकार यह दोनों मिलके यहां की जमीन की पानी को ऊपर ले आने के लिए यहां अपार संभावना है सोलार की सोलार की बिजली से पानी को भूतल से ऊपर ले आके 20 साले ने सन प्लांट लगा के रेगिस्तान में पानी की देने की आज टेक्नोजिकल सलुशन हमारी मानने परधान मंतरी इजरायल गे थे कल इजरायल की परधान मंतरी भी भारत पहुंचे हैं इस प्रकार की टेक्नोजी देश दुनिया से प्रधान मंतरी रेगिस्तान तक ले के आएंगे रेगिस्तान में भी पानी पहुंचाने के लिए हमने योजना बनाई है मितनों मैं आपको स्वागत करने के साथ एक विशे मेरे मन की बात आज आप की समने कहना चाहूंगा कुछ दिनों से कॉंग्रेस पार्टी की ओर से एक अनावाशक भीबात खड़ी की जाती है कि हमने तो पत्थर रखाता सिला नाज किया था मोदी जी को क्यूं आप लोगों ने बुलाया है मैं भी नम्रता से प्रस्ण उठाना चाहता हूं राश्तान की जनता हैं बैटा है देश-धुनिया की राजस्तान इसको देख रहा है चुनाव की पाँच दिन पहले आपने ये तथा कथीत पत्थर आपने रखा था किसकी हाथ में पत्थर आपने रखा था मैं समझ सकता हमने अपने प्रधान मंत्री जी को बुलाया काम सुरू करने के लिए अगर आपको पत्थर रखना था आप आपकी प्रधान मंत्री को को निमंतरन करते हैं, सोनिया जी को क्यों बुलाई थी कि राजस्तान की लोगों ने सोनिया जी को प्रधान मंतरी बनाई थी, आप की निस्टा नहीं थी, आप राजस्तान की नौज़बानों को धोका देने की सर्य अंत्र किया था बताईए मित्रा पंचर्थ में आप घर बनाते हैं तो आपको एक अनुमती लगती है। सहरों में घर बनाते हैं दो तीन अनुमती आपको लगती है आपने हजारों कोरोड की रिफाइनारी की डियू रखी, सोनियां जी की हाथ में रखी एक मैंने अशोग जी को अशोग एहलोग साब को कहा था गेहलोग साब हमें चाय पे बुलाईए आपकी उन दिनों की एक पन्ने की अनुमत की कागज दिखा दे दिजिए जंगल की अनुमती नहीं था परियावरन की अनुमती नहीं था कोस्की इंसी प्रकार कौन सी टेक्नोलोजी आएगा इसकी स्पष्टता नहीं थी जमीन नहीं था छुनाओ की पहले सोनिया जी को बुला के राजिने दिख धोकावा जी आप ने राश्तान की नो जवानों के साथ किया था आज हमने निवेश की योजना बनाई है रास्तान के आपने हित को बंधक रखाता गिर्भी रखाता वसुंदरा जी आते ही मान्यम प्रधान मंत्री जी की सामने उन्रोद किया रास्तान की नोजुबानों को हितों को ध्यान में रखते हुए इसकी पुनर विचार करनी है कारियोजना शुरू करेंगे मित्रों इतना ही नहीं कॉंग्रेस पार्टी की पुरानी फित्रत है गुज्राट में 2008 में वो तुन दिनों में वाननी है नेरेंद्र मोदी जी जो आज देश की लोग प्रियपधान मंत्री है मुक्षय मंत्री गुज्राट के थे आपको आज हुए, छीठा खुलना चाहता हूं उन दिनों में मौन मोण्चिंग जो देश की प्रखान मंत्री होते थे आचाम की नेता होते है आचाम से राजयसरवा मंबर होते थे कांगरेस पार्टी कि सरकार आसाम में भी थी, आपकी नाराजगी हुई, माना निया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी पे आपने घुसा आउतारा गुजराट की जंता पे, गुजराट में भारतिय जंता पार्टी की सरकार निरंतर रही आई है, आसाम में आपकी सरकार थी, प्रधान मंत्री आसाम को प्रतिनी धित्व करते थे, आसाम की हक मारी भी आपने किया है, कॉंग्रेस पार्टी अपनी छोटी राजनिती के लिए, अपनी दलगत राजनिती के लिए, स्यदाई वई देश की नोजवानों को, महिलाओं को, सामान ने लोगों को धोका दिया है, मित्रो, आज, हम लोग आज संकल पबद है प्रधान मंतरी जी की ने तुर्तों में जो कहा है जो कहा है उसको करेंगे वो करके दिखाएंगे हमने संकल पर लिया है निया भारत बनाने के लिए हमने संकल पर लिया है निया राजस्तान बनाने के लिए इस पवीत रकार अक्रम में आप सब की जानेवार मालिनिया हर राह राजिस्थान की अब विकास की और जाती है राजिस्थान वासियो राजिस्थान के कोने कोने को अपनी करमर्ता से उजला बना रही है राजिस्थान की मालिनिया मुख्य मंतरी श्रीमती बस सुंदरा राजे हम आपसे अनुरूद करते हैं मालिनियां कि क्रिपिया अपने विचार प्रकट करें परमादर निया पधान मंत्री जी केंद्रिय मंत्री मंदल और राज्य मंत्री मंदल के हमारे साथी और उपस्थित सभी बंदू मानिया प्रधान मंत्री जी का मैं प्रदेश के साड़े साथ करोड राजस्थानियों के और से इस मरुधरा के उपर हार्दिक स्वागत करती हूँ जोरदार तालियों के साथ, जोरदार मालूम पड़े, आज राजस्तान के लिए एक बहुत ही एतिहासिक शन है, एक ऐसा सुनहरा मौका है, और मैं याद दिलाओंगी जब मान्निय प्रधान मंत्री जी ने उस नारे को साकार करते हुए गुजुरात चुनाओ जीतने के बाद जोरदार तरीके से जीया था, आपको याद होगा, जीतेगा भाई जीतेगा, विकास ही जीतेगा, विकास पुर करते हुए कि राजस्तान के अंदर सबसे बड़ा, सबसे बड़ा का कारिक्रम आज होने जा रहा है, और आपके करकमलों द्वारा इस प्रोजेक्ट के शुरुवात हो रही है, उसके लिए हज्जारों हज्जारों के संख्या में यहां उपस्तित मरुधरा के निवासी आप का यहां जोरदार तरीके से स्वागत करते हैं। हम लोगों ने पहली बार देखा था, तेल का पहला खुआ, जिसका नाम था मंगला, बाजपा शासनकाल के अंदर खुद गया था, और बाजपा शासनकाल के अंदर ही आज एतिहासिक परियोजना के कार्यका शुबारम हमारे आदर्णिय प्रधान मंत्री जैसे विकास पु हो रहा है, रिफाइनरी के हमारी सोच पर जब कांग्रेस आई, तो याज़ आपको होगा कि चार साल तक उरह ने कुछ भी नहीं किया, वाके में कुछ भी नहीं किया, और जब चुनाका समय आया, तो जल्दी बाज़ी में गोशना करके, और दस दिन पहले अफरा तफरी मे अपने हाइ कमान को बुलाके आनन फानन के अंदर शलन्यास किया, सोनिया गांधी को बुलाया और जोड़ा तरीके से यहां उसकी आवाज उठाने की कोशिश की, आप सब यहां बैटे हैं, आपको याद है कि उस समय जमीन के उपर भी यह समझ में नहीं आ रही थी कि कौन स पच्पद्रा के पास हुआ, जिस जमीन को सरकार के पास पहले से ही थी, यह पहले आराम से कर सकते थे, परन्तु आप लोग सब जानते हैं कि उनकी नियत कैसी थी, और उस नियत के हिसाब से उन्होंने इस बड़ी योजना के साथ भी बड़ा खिलवार करने में कोई कमी नह गोशना होती है, तो उसकी तैयारी के लिए बातचीत, विचार, चिंतन, बात, तैयारी, यह सब करने की जरुवत होती हैं, मैं मानती हूँ कि सिर्फ लोक लुभावनी गोशना के साथ साथ, अगर कोई भी प्रोजेक्ट खड़ा हो जाए, तो मालुमरी राजस्तान के पचास हजार करोड के प्रोजेक्ट के पत्थर अलग-अलग जगे के उपर लगे हुए हैं, और यह सिर्फ वोट पाने के लिए इनका कोई बजट का प्रावधान तक नहीं था, और अभी लिखते हैं पत्र प्रदान मंत्री जी को कि दुबारा शिलन्यास न कीजिए, शिल इसके बाद ये परियोजना आगे ही बढ़ेगी, पीछे नहीं रहेगी, एक उधारन में और आपको देना चाहती हो, एक मईने पहले परवन नदी का हल्ला मचाया कॉंगरस में, हम लोगों ने चार साल से इस परवन नदी के उपर मेनत की, आथ हजार करोड की ती बड़ी स हम लोगों ने चार साल के अंदर उसके उपर बात चीत करके वहां काम चालू किया, तब हमने बड़ा इस तरीके का फंक्शन किया, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि वहां भी राहूल गांदी जी का पत्थर लगा हुआ था, सत्रा दिन पहले चुनाओ के उन्होंने के अंदर तो मालूम नहीं ऐसे कितने सारे पत्थर हमको उठाने को मिल जाएगा, रिफार्नरी लगाने का काम भाईयों आसान नहीं है, बहुत कुछ इसके लिए करना पड़ता है, जमीन की लीस टीड होनी चाहिए, ऐसे ही जमीन नहीं होती है, जमीन की लीस टीड होनी चा ये, वो भी नहीं था, कितना कर्ज देना है राजसरकार को, वो भी नहीं सोचा था, क्या नफ़ा, क्या नुकसान इसके उपर भी ध्यान नहीं दिया था, मार्किटिंग टर्मिनल नहीं था, और अग्रीमेंट तो दसकत कोई भी कर सकता है, पर अगर ये सब काम नहीं होते ह तो अग्रीमेंट करने से कोही मतलब नहीं है, उसका कोही मतलब रहा ही नहीं, ये सब हमको करना पड़ा, पिछले चार साल के अंदर केंद्र सरकार के सहयोग से, और विशेशकर मान्य केंद्रियम मंत्रीशी धर्मेंद्र प्रधान जी के अबूत पूर्व सहयोग से, मैं उ अधिकारियों के अधक प्रयासों से, सब लोगों ने बैठके निगोसियेशन करके, आज सब कागस पत्री को तैयार करके, जन हित को ध्यान में रखते हुए, एक ऐसी रिफाइनरी और पेट्रोलियम कम्प्लेक्स की स्थापना करने की शुरुवात की है, जिसमें केंद्र स राजसरकार, राजसरकार और HBCL तीनों को गर्व होगा, और सबसे बड़ा साइदा हमारे राजस्तान और राजस्तान की जनता को है, जिसके लिए बारं बार हमारे प्रधान मंत्री जी को धन्नेवाद देना चाहते हैं, 37,229 करोड रुपया की परियोजना की लागत तब की, अब तो 43 करोड रुपया हो गया है, उस समय ब्याज मुक्त कर्ज, राजस्तान सरकार 56,000 करोड रुपया देने की तयारी में थी, मतलब परियोजना लागत से डेड़ गुना कर्ज, कॉंग्रेस सरकार देने जा रही थी, और ये सब पूरा भार, आपके और हमारे उपर पड़ता भाई हूँ, हमने 56,000 करोड रुपय की कर्ज की जो बातचीत की, तब 40,000 करोड उसमें से कम करवाए, और आज अगर हम कर्ज दे रहे हैं, तो सिर्फ 16,000 करोड रुपया का कर्ज, हम लोगों ने उसको कम करके, आप उनको दे दिया है, और सुनो, इंटर्नल रेट और रिटर्न जो होता है, मैंने इसका रिटर्न जो होता है, वो 6 प्रतिशत, मतलब अगर धंदे में एक रुपया लगाते हो, तो सिर्फ 6 पैसे मिलते हैं, ये था कॉंग्रेस का नफ़र नुकसान का हिसाब, और हमारी सरकार आते ही, एक रुपय के उपर, बारा पैसे का फाइदा भाईयो, डबल फाइदा, दुगना फाइदा करने का काम इस सरकार ने किया है, और ये कैसे हुआ, ये इसलिए हुआ, क्योंकि हम लोगों ने जनता को अपने ध्यान में रखा, हमने अपने बारे में नहीं, अपनी पार्टी के बारे में नहीं, अपने इस छेत्र के बारे में सोचने का काम किया फिर अगर प्लांट के और अगर आप देखें तो ऐसा आधूनिक प्लांट लगा है जो पहले था उससे कई गुना आधूनिक और बाडमेड के कुरूड अगर यह तेल अगर नहीं इस्तेमाल होता है तो यह मान के चलिए कि को कोई भी कुरूड आ जाता है तो यह प्लांट के अंदर वो कुरूड हम इस्तेमाल कर सकते हैं तो भाईयों हम पथर लगाने में नहीं हम इमारत बनाने में विश्वास करते हैं और हम सपना नहीं दिखाते हैं हम लोग हकीकत को सपने को अपने हकीकत में बदलने की कोशिश करना चाहते हैं और इसी को ध्यान में रखते हुए आज इतना बड़ा काम आपके सामने हो रहा है और आज में विश्वास करके जा कि यह प्रोजेक्ट के शुरुवात तो आदर्निया प्रदान मंत्री जी ने की है और इसका उद्गाटन भी 2022 के अंदर हमारे प्रदान मंत्री जी आदर्निया मोदी जी करके जाएंगे उनके ही हातों से यह बात होगा मुझे यह बतलाते हुए आप लोगों को सबको खुशी है कि रिफाइनरी कम जो पेट्रोलियम हमारा सेंटर है उसमें जैसे अभी दर्मेंदर जी ने बताया कौशल प्रशिक्षन चालू किया जाएगा और जोडपूर के अंदर जो पॉलिटेक्निक कॉलिज है उसके अंदर पेट्रोकेमिकल ब्रांच की भी शुरुवात हम करने जा रहे हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे यहा जो रोजगार मिलेगा वो हमारे बच्चों को मिले अगर हमारे बच्चों को रोजगार देना है तो ऐसी परिस्तिया हम बनाएं जिन परिस्तियों के अंदर हमारे बच्चे पढ़ लिख के सोच समझ के अपने पैर पे खड़े हो जाएं ताकि जो भी काम इस पेट्रो केमिकल से होता है उस काम के अं ही हो। इस इलाखय के अंदर है इसे किसानों को विकास के अंदर हमने बागी दार बनाने का काम किया है अगर आप किसान थो भाईयों सोना पावर प्रोजक्ट को अपने खेट के अंदर वो स्थापना कर सकता है उसको किसी की किसी से जाके पूछने की जरूरत नहीं है हमने किसानों को सशक्त करने का एक बहुत बड़ा काम किया है और इस छेत्र के अंदर चार वर्षों के अंदर सौर उर्जा उत्पादन पांच गुना बड़ा है मैं यह कहना चाहती हूं पूछना सका आंए वाल्य एक वर्ष के अंदर दो हजार दो सोपच्पन मेगवाट का सोर उचव ऊच्बा उत पादन बादला बादला चेत्र के अंदर विश्व में सबसे बड़ा सोलार पा Yuk बनने जा रहा है भाही ओं सबसे बड़ाए और अब नोख जिला जैसल मेर में हजार वोट का एक solar park बनने जा रहा है, इसकी स्थापना होने जा रही है, सब जैसे बेर बाले बैठे हुए हैं, मैं आप लोग सबको बताना चाह रही हूं, इसका फाइदा आप लोग सबको मा में लेगा, सबसे जादा अगर कई मिसीबत है, इस शेत्र की तो पानी की ज्वलंत समस्या है, राजस्तान जैसा प्रदेश, पूरे प्रदेश में पानी की कमी, और उस पानी की उपर राजी नीत, पैजल की भयंकर किलत को देखते हुए, पिछले बार हम लोगों ने पोकरन, फलसूंद, बालोत्रा सिवाना, लिफ्ट परियोजना की शुरुवात की थी, कॉंग्रेस अगर चाहती, तो इसको अपने पात सार के अंदर पूरा करके, मीठा पानी पिलाने का काम कर सकती थी, परन्तु नहीं किया, और अब दुबारा फिर हमने इसको हाथ में ले लिया है, और दो हजार अठारा तक भाईयों, इसको पूरा करके, जैसल मेर के 177 गाओ, बाड मेर के 403 गाओ, और बालोत्रा और सिवाना के अंदर, मीठा पानी उपलप्त करके, हम छोड़ेंगे, ताकि आप बातिजंटा पार्टी को याद करोगे, आदर्निय प्रधार मंत्री जी ने एक सुझाव दिया था, उन्होंने ये कहा था, कि नगर के अंदर, राजस्तान के अंदर, पानी इखटा करने की बावडिया हैं, उन्होंने कहा कि आप बुख्य मंत्री जल्स्वावलंबन के अंदर, बहुत जगे के उपर, पानी को कोशिश करो, और उनको अध्यान में रखते हुए, मैं अभी आपको बताना चाहूंगे कि 220 बावडियों का जीर्नोधार कराय जा चुका है, और आने वाले समय के अंदर, 214 और बावडियों का कार्य हम पूरा करने जा रहे हैं, भाईयो, इसका फल क्या हुआ, मुझे जल के अंदर जो स्थर था, उसकी बड़ोत्री हुई, और आज टैंकर से जितना पानी हमको दिया जाना देना पड़ता था, वो नहीं देना पड़ रहा है, 56 प्रतिशत उसमें गिरावट हुई है, और 63 प्रतिशत सूखे हैंड पंप में पानी आ गया, सूखे हैंड पंप करने की दिशा में, यह एक बहुत बड़ा कदम है, और आज मुझे बड़ी खुशी हुई दिखाते हुए, आपके थार जो अनार देखने को मिला, जो लोगों ने इतना सुन्दत तरीके से थार के इस इलाके के अंदर अनार उगाया है, उस अनार की तस्वीरों को दिखान करने का मुझे मौका मिला, आज मैं सिर्फ एक ही चीज पिधान मंत्री के ध्यान में लाना चाहूंगी, आज जोदपुर आपके जिले से जुड़ गया है, हम लोग इस कोशिश में हैं, कि जैसल मेर को भी बार मेर से रेल से अगर जुड़ता है, और वो पानी और वो रेल क लाइन, अगर हम लोग मुंद्रा तक ले जा सकते हैं, तो ये सब इतना बड़ा काम, जो आब आप कर रहे हो, खनिज का काम, सोलर का काम, तेल का काम, गैस का काम, जो अभी होने जा रहा है, जैसे अभी बता रहे थे, वो सब काम बंदर गहा के साथ आगे चल के जोड़ सकत हैं, पानी को भी साफ करके लाने की एक बहुत बड़ी स्कीम थी, उसके बारे में हमने उनको आगा किया था, परंतो अभी धर्मेंदर जी ने उसके बारे में बताया, कि इस तेल के कुए के उपर भी एक बहुत बड़ा अथा पानी का समंदर है, उस पानी के समंदर को भी, अगर हम लोग साफ कर सकते हैं तो वो साफ पानी पूरे बार्मेड के रिलाके में मिल सकता है मैं तो इतना ही कह सकती हूँ कि एक बहुत बड़ा काम है इस काम के अंदर जिस तरीके से आज 43 करोड रुपया 43 हजार करोड रुपया यहां लग रहे हैं उसी तरीके से अपने बार्मेड के भाग्य में लिखा है यह तो नाकोडा जी की भूमी है या सोत्राधाम की भूमी है या जासोल माता की भूमी है कल में वहां दर्शन करके आई थी और मैंने यही प्राटना की थी कि प्रधान मंत्री जी के सानिद्य में हम लोग सब को आप इतना ही आशिरवाद दीजिए कि ये इलाका फले फूले समुरित हो अपने पैर पे खड़ा हो जाए और मैं आप सब को ये विश्वास दिदाना चाहती हूँ कि आने वाले समय के अंदर हम फिर से प्रदान मंत्री जी के नित्वित्व में इस देश के अंदर ही नहीं इस प्रदेश के अंदर विकास का पर्चम लेराने का फिर से काम करेंगे अब जोड़ से दोनों हाथ उपर करके बता दो कि यहां विकास का पर्चम लेरेगा और हम तुमें एक बार फिर हमारे मान्य प्रदान मंत्री जी का सभी प्रदेश वासियों की और से आभार प्रकट करती हूँ और उन्होंने अपना अमूल्य समय हम सब को दिया है उसके लिए मेरा बहुत सारा धन्यवाद और मुझे विश्वास है कि ये दो काम और हो जाएंगे तो इस बार मेर की मने तरक्की के अंदर चार चांद और लग जाएंगे इनी शुब्रकामनाओं के साथ आप लोग सब को मेरा बहुत सारा प्यार बहुत सारा धन्यवाद कि आप लोग चलके इतनी सारी संक्या में सुबह सारे 6-7 बजे से लेके यहां तक आके बैठे हो मैं आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूं क्योंकि मैं जा बार्मेर यहीं कहने के साथ जोर जार नारा मेरे साथ आप लोग दोगे भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद माने नियाँ HPCL राजिस्थान रिफाइनरी के आजाने से यहां इस खेत्र में प्रगती, समरिधी, अवसर, विकास, खुशाली, भरपूर रोजगार का बसंद नई बहार लाने वाला है और यही है नियू इंडिया की नई खुश्बू जिससे राजिस्थान भी सुवासित है चलिए हम आपको अब HPCL राजिस्थान रिफाइनरी लिमिटेड पर एक फिल्म दिखाते है सो मेरी धर्पी जठे चांदीरो आस्मा रंग रंगेदो रख भहियो महरो प्यारो राजस्थान मायड धर्ती मरू धरा आ वीरारी खांद नगकन हीरा निबजे पिल धर्ती रे खांद इपिखास रे सागें आज ने मिलती हवारे सागें धर्वा थावती उचे महलरी जाली हूं मैं तो एक कहानी हूं मैं सूर वेलतारी निशानी हूं मैं रंगारी दीवानी हूं सोनेरी रेथ में सुखानी हूं मैं सद्या पुरानी हूं मैं तो एक कहानी हूं अब वसत आई क्यों है एक नवी कहाणी लिखन रो संब्रेधीरी कहाणी तरक्कीरी कहाणी खुशियारी कहाणी पधार हुकुम खुदी देख ले रहाओ HPCL और राजस्थान री साजेदारी रीड दुवी कहाणी एक कहाणी संब्रेदी री जोका राजस्थान में जल्द ही थकीसत बरनवाड़ी है राजस्थान रिफाइन ग्री जन हित में नई सोच सही फैसले खुश्चाल राजस्थान, खुश्चाल राजस्थानी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के बुलिंद इरादों की निशानी ये रिफाइनरी मुख्य मंत्री वसंधरा जी के अड़िव पैसलों की कहाणी ये रिफाइनरी जो पलट में वाली है राजस्थान की तकदीर सोचिए जब जनहित के लिए एक साथ 43,129 करूर रुपए का निवेश आएगा राजस्थान में सम्रिजी की विशाल लहर बिखराएगा विश्वे इस तर ये तखनीक से बनेगी ये रिफाइनरी पेट्रोलियम और पेट्रोकेमिकल उत्पादों से छलकेगी ये डिफाइनरी बड़े बड़े हवाई जहाज इस धरती पर उतरेंगे रहा तके बैठे युवा दिलों में सपने खिलेंगे कोई काम करने वाले लोगों को ढूंता हुआ आएगा कोई काम करने को बेताब खड़ा होगा गाउं गाउं में तालीम के मेले लगेंगे रोजगार के सैक्रों द्वार खुलने लगेंगे या पार भंदे का तो फिर क्या ही कहना अब बिना काम के कोई ना रहेगा करोड़ों महिलाओं को एलपी जी का सच इंधन दे रही है ये मोदी जी की सरकार सच में कमाल कर रही है आगे भी उग्योगों और निवेशकों के लिए सुनहरा दौर शुरू होगा सदियों पुरानी परंपराओं का भुष्य की कखनीक से मिलाप जो होगा फिर देश विदेश में राजस्थान का रोशन नाम भी तो होगा और ये सारे सपने सच करने का वादा है HPCL और राजस्थान सरकार की साजा कंपनी HPCL राजस्थान रिफाइनरी लिमिटेट का चालो मिल्र लिखां राजस्थान रे कहानी रो नुव किस्सो ताकि राजस्थान बने न्यू इंडिया रे निर्मान रुबाहत मोटो हिस्सो राजस्थान रिफाइनरी जन हित में नई सोच सही फैसले खुश्चाल राजस्थान, खुश्चाल राजस्थानी जी हाँ, ऐसी ते राजस्थान रिफाइनरी खजाना है आवसरों का रास्ता है कई रोजगारों का उद्घोश है विकास का हम मानिनी पृधान मंत्री जी से अब विनम्र आग्रह करते हैं कि कृपिया HPCR राजिस्थान रिफैनरी लिमिटेड के कारे की शुप शुरुआत करें रिमोट द्वारा उद्धाट अंपटिका का नावरण करके जी हां विकास का भूश राजिसान के विकास का शंखनाद इस शेत्र के विकास का शंखनाद पाएं हाथ की तरफ उद्धाटन पटिका का नावरण और दाएं तरफ आप देख रहे हैं इस रिफैनरी का लोगो ये इस शेत्र के विकास का इस शेत्र की खुशाली का सूरे परवे है राजिस्थान वासियों मकर संक्रांती की ये मीजी तोगात मानिनी प्रधान मंत्री जी की तरफ से बहुत बहुत धनेवाद मानिनी प्रधान मंत्री जी राजिस्थान वासियों आज भारत अपने भाग्य पर इतरा रहा है मानिनी प्रधान मंत्री जी जैसा अद्बुत नेत्रत वपाकर मानिनी प्रधान मंत्री जी वादे दिड़ इरादे के साथ करते हैं और जन जन के एक एक सपने को सच की जमीन पर उतार कर दिखाते हैं आज आपके द्वारा की गई ये शुब शिरुवात इस ख्शेत्र के विकास का तोरण द्वार है मानिनीय राजिस्थान की शान को संबृधी से सवारने वाले मानिनी प्रधान मंत्री जी से अब हमारा विनम प्रिनिवेदन है की कृप्या हम सभी को संबोधित करें हम सभी को शुक्ताम नाए दे नाजिस्तान के मुख्य मंत्री स्रिमती बसुंद्रा राजे जी केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी स्रिमान धर्मेंदर प्रदान जी अर्जुन राम मेगवाल जी स्रियार चौद्री जी बीपी चौद्री जी गजेंद्र सी सेखावज जी राज्य सरकार के मंत्री सिमान सुरेंद्र गोईल जी सिमान अमरा राम जी सुरेंद्र पाल सी जी स्रिमान पुष्पेंद्र सी जी ओटाराम देवासी जी स्रिमती कमसा मेगवाल जी साउसद में हमारे साथी स्रिमान देव जी पतेल करनल सोना राम जी सिमान राम नान जी डुडी सिमान नारायन लाल पंचारिया जी और विशाल संख्या में पदारे हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों खम्मागणी नबश्चार दो दिन पहले ही हिंदुस्तान के हर कौने में मकर संक्रांती का पर्व मना गया और मकर संक्रांती के बाद एक प्रकार से उत्क्रांती का संके जुड़ा हुआ होता है संक्रांत के बाद उन्नती अंतर नहीत होती है मकर संक्रांत के पर्व के बाद राजस्तान की धर्ति पर पूरे हिंदुस्तान को उर्जावान बनाने का एक एहम प्रयास एक एहम इनिसेटिव एक एहम प्रकल्प उसका आज कार्य आरंब हो रहा है मैं बसुंद्रा जी का और धर्मेंद्र प्रधान जी का इस बात के लिए अभिनन्दन करना चाहता हूँ को उनों ने कार्य आरंब करने का कारकम बनाया और इसके कारण आने वाले दिनों में कोई भी सरकार हो कोई भी नेता हो जब पत्थर जड़ेगा तो लोग पूछेंगे पत्थर तो जड़ दिया कार्या आरंब की देख तो बताओ और इसलिए इसकारकम के बाद पूरे देश में एक जागरुक ताएगी कि पत्थर जड़ने से लोगों को गुमराह नहीं किया जा सकता है जब कार्या आरंब होता है तब सामान्य मानवी को विश्वास होता है मुझे खुसी है इस पूरे शेत्र की विकास यात्रा में सरीक होकर के ये कार्या आरंब का मुझे सवभाग ये प्राप्त हुआ है और जब मुझे पूरे प्रोजेक की डिटेल दे रहे थे अपसर सारी बारी क्या बता रहे थे अभी सब कुछ बता दिया उन्होंने उनको लगा कि प्रदान मंत्री जी को उने सारी जानकारी दे जी है तो मैंने उनको पूझा उद्गाडन की तारिक बताईए और मुझे भी स्वास दिया गया है कि जब देश आज़ादी के 75 साल मनाता होगा 2022 भारत के बीरों ने आज़ादी के सेनानियों ने किसी ने अपनी जवानी जेलों में खपा दी किसी ने फासी तक्त पर चरकर के बंदे मात्रम के नात को ताकतवर बनाया आज़ाद, हिंदुस्तान, भव्य भारत, दिव्य भारत इसका सपना देखा देश आज़ाद हुआ 2022 में आज़ादी के 75 साल हो जाएंगे यह हम सब का दाईत्व है हर हिंदुस्तानी का दाईत्व है 125 करोड नागरिकों का दाईत्व है कि हम 2022 में जो सपने आज़ादी के दिवानों ने देखे थे वैसा हिंदुस्तान बना करके उनके चरणों में समर्पित करेंगे यह समय संकल्प से सिद्धी का समय है आज यहां पर आपने संकल्प लिया है कि 2022 तक इस रिफायंद्री का कारियारंब कर देंगे मुझे विश्वा से यह संकल्प सिद्धी बन करके रहेगा और जब देश आजादी के 25 साल मनाता होगा तब यहां से देश को नई उर्जा मिलना प्रारंब हो जाएगा और इसलिए मैं राजस्तान सरकार को सिमान धर्मेंद्र जी के विभाद को भारत सरकार के प्रयासों को और आप सभी मेरे राजस्तान के भाईयों बहनों को बहुत बहुत सुबकामनाई देता हो बाड मेर की यह धर्ती यह वो धर्ती है जहां रावल मलिनात संत तुलसाराम मातारानी भट्यानी नागनेची माता संत इस्वर्दाश संत धारुजी मेग न जाने कितने अंगनीत सात्वी संत जगत के आशिरवाद से पली बड़ी यह बार मेर की धर्ती मैं आज उस धर्ती को नमन करता पच्पद्राची अधर्ती स्वाधिन्ता सेनानी स्वर्गिय गुलाब चन्जी सालेचा की कर्म भूमी गांडी जी के नमक सत्याग्रह के पहले उन्होंने यहाँ पर नमक सत्याग्रह का नेत्रुत्व किया था इस खेत्र में पीने का पानी लाने में ट्रेन लाने में पहला कॉलेज खोलने में गुलाब चन्जी को हर कोई याद करता है मैं पंच पद्रा के इस सपुद को भी प्रणाम करता हूँ भायो बहनो मैं आज इस दर्ती पर भरोसी सेखावजी को भी याद करना चाहता आधुनिक राजस्तान बनाने के लिए संकटों से मुक्द राजस्तान बनाने के लिए और इस बाड मेर मैं इस रिफाइनली की सबसे पहला कलपना करने वाले बैरोसी सेखावजी को भी मैं आज स्मरण करता हूँ आज मैं जब बाड मेर की धर्ति पर आया हूँ तो है आउपति सबसे मैं आगरह करता हूँ कि हम सब अपने अपने इस्त देवता को प्रार्थना करें कीसी धर्ति के सपूत स्रिमान जस्वन सिंग जी है कि ओस्याद की सब्सक्राण करें कि अनुदि अच्छा हो जाएं आप उनका स्वास पोलिए और उनके अनुभाव का लाप देश को मिले हम सब उनके उत्तम स्वास्त और जल्दी स्वास्त हो करके हमारे बीच आएं ऐसी प्रार्थना हम सब करें और इश्वर हमारी प्रार्थना सुनेगा खायो बेनो दुर्बाग्य से हमारे देश में इत्यास को भुला देने की प्रमपरा रही वीरों को उनके त्याग और बलिदान को हर पीडी ने मान सम्मान के साथ स्मर्ण करके नया इतिहास बनाने की प्रणणा मिलती है और वो लेते रहना चाहिए आपने देखा होगा इजरायल के प्रधान मंत्री इन दिनों भारत की यात्रा पे आये हुए चौदा साल के बाद वे यहां आये हैं और देश आजाद होने के बाद मैं पहला प्रधान मंत्री था जो इजरायल की धर्ती पर गया था और मेरे देश मासी मेरे राजस्तान के भीरो आपको गर्व होगा कि मैं इजरायल गया समय की ठीचा तानी के बीच भी मैं हाइफा गया और वहां जाकर के प्रथम बिश्वयुद में हाइफा को मुक्त कराने के लिए आज से सो साल पहले जीन वीरों ने बलिदान दिया था उन्हें स्रद्धा सुमन अर्पित करने गया था और उसमें नेत्रुत्व किया था इसी धर्ती के बीर संता मेजर दल्पत्षी जीने मेजर दल्पत्षी शेखावत सो साल पहले इजरायल की धर्ती पे प्रथम विश्व युद्ध का नेत्चुर्थव करते हुए हाइफा को मुक्त किया था दल्ली में एक तीन मुर्ती चौक है वहाँ तीन महापुर्शों के विरों के साथ मुर्तियां है इजरायल के प्रधान मंत्र हिंदुस्तान आते ही हम दोरों सबसे पहले इस तीन मुर्ती चौक में गए वो तीन मुर्ती चौक उस मेजर दल्पत्षी के बलिदान की याद में बना हुआ है और आँ इस बार हमने इसरायल के प्रधान मंत्री भी वहां नमन करने आए हम दोनों वहां गए और उस तीन मुर्ती चौक का तीन मुर्ती हाइफा चौक ताकि इस याद रहे मेजर दल्पत्षी सिखावत याद रहे मेरे राजस्तान की वीर परंपरा याद रहे ये काम अभी दो दिन पहले करने का मुझे सौबागे मिला भाई जी बेनो ये वीरों की धर्ती है बलिदानियों की धर्ती है शायद बलिदान की कोई इतिहास की घटना ऐसी नहीं होगी कि जिसमें मेरी इस वीर धर्ती के महापुरुशों का रक्त से उसको अभीशिक्तन हुई हो और मैं ऐसे सभी वीरों को आज यहां प्रणाम करता हूँ भाई यो बेनो राजस्तान में तो मैं पहले बहुत आता था संगर्थन का काम करने के लिए आता था पडोसी की का मुख्यमंत्री रहा उसके कारण आता रहता था इस इलाके में भी कई बार आया हूँ और हर बार एक बात सामान ये मानवी के मुख से तुनता रहता था कि राजस्तान में कॉंगरेस और अकाल ये जुड़वा भाई है जहां कॉंगरेस जाएगी वहां अकाल साथ साथ जाता है और वसुंद्रा जी के भागे में लिखा हुआ है जब भी उनको सेवा करने का मोका मिला इस सूखी धर्ती को पानी मिलता रहा भाई यो बहनो लेकिन हमें इस से भी आगे जाना है राजस्थान को आगे लेके जाना है राजस्थान के विकांस की यासरा को देश के विकांस में एक नई तांकत देने वाला राजस्थान है और वो राजस्थान की धर्ती पर करके दिखाना है भाई यो बहनो अभी हमारे दर्मेंद्र जी सिकायद कर रहे थे बसुंद्रा जी सिकायद कर रही थी उनकी सिकायद सही है लेकिन ये सिरफ बाडमेर की रिफाइनरी में हुआ है क्या क्या सिरफ पत्खर यहीं पर जड़कर के फुटूल खिचवाई गई है क्या क्या पत्खर यहीं पर लगा कर के लोगों या आँख में दुल्जों की गई है क्या जो लोग जड़ा रिसर्च करने के आदी है बाल की खाल उधेड़ने की जो ताकत रखते हैं मैं ऐसे हर किसी को निमंत्रन देता हूँ कि जड़ा देखो तो सही कॉंग्रेज सरकारों की कार्यश्यली कैसी रही थे बड़ी बड़ी बाते करना जनता जनार्दन को गुम्रा करना यह कोई सरफ बार्डमेर की रिफाइनरी से जुड़ा हुआ मतला नहीं है यह उनकी कार्यश्यली का हिस्सा है उनके सभाव का हिस्सा है जब मैं परदान मंत्री बना बजेट देख रहा था और मैं रेलवे बजेट देख रहा हुआ तो मेरा ज़रा सभाव है मैंने पूछा कि भाई यह रेलवे बजेट में हम इतनी इतनी गोशनाई करते हैं जड़ा बताओ तो पीछे क्या हुआ है आप चोग जाएंगे भाईयो बेनो आपको सदमा पहुँचेगा भारत की संसर्थ लोक्तंत्र का मंदीर है वहाँ देश को गुमरा करने का हक नहीं होता है लेकिन आपको जानकर गहरानी होगी कई सरकारे आई और गई रेलवे बजेट में पंदरा सो से ज़ादा पंदरा सो से ज़ादा ऐसी ऐसी योजनाओं की गोशनाएं की गई जो आज उसका नामों निशान नहीं है वैसे ही कागज पर लटकी पड़ी हम आये हमने फैसला किया कि कुछ पल की तालियां का पाने के लिए संसद में जो सदस से बैटे हैं वो अपने इलाके में कोई रेल का प्रोजेक आ जाए तो ताली बजा दे और रेल मंत्री खुश हो जाए बाद में कोई पुछने वाला नहीं यही सिलसिला चला हमने आकर के कह दिया कि रेल बजेट में यह बावाई लूटना और जूठी तालियां बज़वाने का कारकम बन जितना होना तै है इतना ही बताईए एक दिन आलोचना होगी लेकिन देश को धीरे धीरे सही बोलने की सही करने की ताकत आएगी और यह काम हम करना चाहते इतना ही नहीं आप मुझे बताईए वन रैंक वन पैंशन मेरे फोज के लोग यहां बैटे हुए है फोजियों के परिवार जेनी यहां बैटे हुए है चालीस साल वन रैंक वन पैंशन इसकी मांग नहीं उठी थी क्या फोज के लोगों को बारी बारी से बादे नहीं किये गए थे हर चुनाओं के पहले इसे बुनाने का प्रयास नहीं हुआ था यह उनकी आदत है 2014 में भी आपने देखा होगा 55-59 फोज के लोगों को बिठा करके फोटो निकलवानी और वन रैंक वन पैंशन की बाते बुनानी यह करते रहे और बाद में जब चाना तरब से दबाव बड़ा और जब मैंने 13 सितंबर 2013 15 सितंबर 2013 रिवाडी में भुद्पुर्वस्वाइनिकों के सामने गोठना की कि हमारी सरकार आएगी वन रैंक वन पैंशन लागू करेगी तब आनन फानन में अफरा तफरी में जैसे यहां रफ रिफाइनरी का पत्थर जड़ दिया गया उन्होंने इंट्रिम बजेट में 500 करोड रुपिया वन रैंक वन पैंशन के नाम पर लिख दिया देखिए देश के साथ इस प्रकार का दोका करना और फिर भुनाते रहें चुनाओं में कि देखिए वन रैंक वन पैंशन के लिए बजेट में हमने पैसा दे दिया पैसा दे दिया हम जब सरकार में आए तो हमने का लो भाई वन रैंक वन पैंशन लागू करो हमने वादा किया है तो आप सर समय भी ताते रहेते थे मैंने का हुआ क्या भाई क्यों नहीं हो रहा है आपको जान करके हरानी होगी बजेट में 500 करोड लिखा गया था लेकिन दफ्तर के अंदर एवन रेंग वन पैंशन है क्या एवन रेंग वन पैंशन के पात्रता किसकी है उसका आर्थिक बोज कितना आएगा इनको आप भरान होंगे सिर्फ रिफाइंदी कांगेज पे थी वहां तो वन रेंग वन पैंशन कांगेज पे भी नहीं था न सूची थी न योजना थी सरफ चुनावी बादा भाईयो बहनो उस काम के पती मेरी प्रतिवत के साथ ही लेकिन कांगज पे चीजे इखठी करते करते मुझे डेड़ साल लग गया सब बिखना पड़ा था पूर्व सैनिकों के नामों का ठिकाना नहीं मिल रहा था संक्यास ही नहीं मिल रही थी महरान का देश के लिए मरने मिटने वाले फोजियों के लिए सरकार के पांच सब विखरा पड़ा था समेठते गए समेठते गए तिरी हिसाम लगाया कितने पैसे लगेंगे भाई यो बेनो ये पांसो करोड रुपिया तो मैंने सोचा साथ हजार करोड होगा पंदरा सो करोड होगा दो हजार करोड होगा जब हिसाब जोडने बैठा तो भाई यो बेनो वो मामला 12,000 करोड रुपिये से भी जादा हो गया 12,000 करोड अब कॉंग्रेस पार्टी वन रेंक वन पैंसन 500 करोड में कर रही थी क्या उसमें इमानदारी थी क्या क्या सच मैं फोजियों को कुछ देना चाहते थे क्या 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 फोज के निवृत्त सेनानियों के प्रती इमानदारी थी क्या उस समय के वित्मत्री इतने तो कच्चे नहीं थे लेकिन 500 करोड रुपिया का टीका लगा करके जैसे यहां पत्थर जड़ दिया वहां पर बजेट में लिग दिया और हाथ उपर कर दिया है भाई यो बेनों हमें करीब 12,000 करोड से ज्यादा बोज आया तो मैंने फोज के लो मैं बादा पूरा करना चाहता हूं लेकिन सरकार की तीजोरी में इतनी ताकत नहीं है कि एक साथ 12,000 करोड रुपिया निकाल दें यह लोग तो 500 करोड की बात करके चले गए मेरे लिए 12,000 करोड निकालना है इमानदारी से निकालना है लेकिन मुझे आपकी मदद चाहिए फोज के लोगों ने मुझे कहा परदान मुंत्री जा आप हमें सर्मिंद की सर्मिंदा मत कीजिए आप बताईए आप हमसे क्या चाहते हो मैंने का मैं और कुछ नहीं चाहता भाई आपने देश के लिए बहुत कुछ दिया है लेकिन मेरी मदद कीजिए मैं एक साथ 12,000 करोड रुपया नहीं दे पाऊंगा अगर मुझे देना है तो देश के गरीबों की कई योजनाओं से निकालना पड़ेगा गरीबों के साथ अन्याय हो जाएगा तो मैंने कहा कि मेरी एक रिक्वेस है क्या मैं इनको चार टुकडों में दू तो चलेगा मेरे देश के वीर सैनीक चालीस साल से जिस वन रैंक में पेंशन को पाने के लिए तरस रहे ते लड रहे ते देश में ऐसा प्रधान मंत्री आया था जो प्रतिवत के सा वेज चाहते तो कह देते कि मोदी जी सब सरकारों ने हमें ठगा है हम अब इंतजार करने को तयार नहीं है आपको देना है तो अभी दे दो वरना आपका रास्ता आपको मंजूर हमारा रास्ता हमें मंजूर कह सकते थे लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया मेरा देश का फोजी यूनिफाम उतारने के बाद भी तन से मन से रदे से फोजी होता है देश हीद जीवन के अंतकांस तक उसकी रगों में होता है और एक पल के बिना एक पल के बिताए बिना मेरे फोज के भाईयों ने कह दिया प्रदान मंत्री जी आपकी बात पर हमें भरोचा है बने चार टुकड़े करने पड़े छे करने पड़े आप अपनी फुर्सत से किजिए बस एक बार निर्ने कर लिजिए हम जो भी निर्ने करेंगे मान लेंगे भाईयों भनों ये निमरुत फोजियों की ताकत थी कि मैंने निर्ने कर लिया और अब तक चार किस्त दे चुका हो दस अजार साथ सो करोड रुप्यां उनके खाते में जमा हो गए और मां की किस्त भी पहुंचने वाला और इसलिए सिर्फ पत्थर जणना ही नहीं ये देश में ऐसी सरकारे चलाना ये इनकी आदत हो गई थी आप मुझे बताएए गरी भी हटाओ गरी भी हटाओ चार दसक से सुनते हुए आये हो कर नहीं आये हो गरीबों के नाम पर चुनाओ के खेल देखे हैं के नहीं देखें लेकिन क्या कोई गरीब के भनाई के लिए योजना नेजर आती है कहीं नेजर ने आयेगी आजादी के सतर साल के बाद भी वो यहीं कहेंगे जाओ गड़ा खोदो और शाम को कुछ ले जाओ और दाना पानी कर लो अगर अच्छी तरह देश की विकास की चिंता की होती तो मेरे देश का गरीब खुद गरीबी को पनाच करने के लिए पूरी ताकत के साथ खड़ा हो गया होता है हमारी कोसिज एंपाउरमेंट आफ पूर गरीबों का सब्सक्ति करन बैंकों का रास्टिय करन हुआ लेकिन गरीब के लिए बैंक के दरवाजे नहीं खुड़ते इस देश के तीस करोर से ज़्यादा लोग बैंकों के राच्टिय करन गरीबों के नाम पर किया गया लेकिन बैंक के दरवाजे तक नहीं पहुचवाया आजादी के सतर साल बाद जब हम आए हमने निर्ड़ किया हमारे देश का गरीब भी आर्थिक विकास यात्रा की मुख्धारा में उसको भी जगा मिलनी चाहिए और हमने प्रधान मत्री जंदन योजना की आज करीब 32 करोड ऐसे लोग जिनके बैंक में खाते खोल दिये गए और भाईयों बैनों जब बैंक का खाता खोला तब हमने कहा था कि गरीबों को एक भी रुपिया दिये बिना बैंक का खाता खोलेंगे जीरो बैलेंस से खोलेंगे लेकिन मेरे देश का गरीब कहने को भले गरीब हो जिन्दगी भर गरीबी से जूचता हो लेकिन मैं ने ऐसे मन के अमीर कभी देखे नहीं है जो मन का अमीर मेरा गरीब होता है मैंने ऐसे अमीरों को देखा है जो मन के गरीब है और मैंने ऐसे गरीबों को देखा है जो मन के अमीर है हमने कहां कि जीरो बैनेंस से बैंक का खाता खुलेगा लेकिन गरीब को लगा नहीं नहीं कुछ तो करना चाहिए और मेरे प्यारे भाईयों भनो आज मुझे खुसी से आप सो कहते हुए गर्व होता है कि इन गरीबों का जीरो एकाउंट जीरो बैनेंस एकाउंट रना था आज उन गरीबों ने 72,000 करोड रुपिया प्रदान बत्री जंदन योजना बैंक एकाउंट में जमा किया अमीर बैंक से निकालने में लगा है मेरा गरीब इमान दारी से बैंक में जमा करने में लगा है गरीबी से लड़ाई कैसे लड़ी जाती है भाईयो बेनो आपको मालूम है अगर गैस का चूला चाहिए तो कितने नेताओं के पीछे घूना पड़ता था 6-6 महिने तक एक पार्लामेंट के मेंबर को 25 कुपन मिलती थी कि आप एक साल में 25 परिवारों को गैस का कनेक्शन दे करके अब लाइज कर सकते हो और कुछ ऐसे भी MP की खबरें आया करती थी को कुपन को भी ब्लैक में बेच दे थे भाईयो बहनो क्या आज भी मेरी गरीब मा लकड़ी का चूला ज़ला करके क्या गरीब का कल्यान ऐसे होगा हमने फैसला लिया कि मेरी गरीब माताए बेहने जो लकड़ी का चूला ज़ला करके दूए में खाना पकाती है एक दिन में चार सो सिगारेट का धुआ उसके शरीर बैजाता है और घर में जो बच्चे खेलते हैं वो भी दूए के मारे मारे जाते हैं भाई यो बहना हमने बिड़ा उठाया गरीब का भना करना है नारों से नहीं होगा उसकी जिन्दगी बदली होगी और हमने उजवला योज़ना के तहर अब तक तीन करोर तीस लाग परिवारों में गेस का कनेक्शन पहुँचा दिया लकडी का चुला जूए किये मुसिबते इन करोरों माताओं को बुक्त कर दिया आप मुझे बताइए हर दिन जब चुला जलाती होगी गेस पर खाना पकाती होगी वो मा नरेंद्र मोदी को आशिरबाद देगी के नहीं देगी वो मा हमारी रक्षा करने के लिए प्रण लेती होगी कि नहीं लेती होगी क्यों उसे प्रता है कि गरीबी से लड़ाई लड़ने का ये सही रास्ता अब नजर आ रहा है भाई यो बेनों आजादी के सत्तर साल के बाद अठारह हजार गाउं जहां बिजली न पहुंची हो आप मुझे बताईए हम 21 सदी में जी रहे हैं लेकिन वो तो अठारवी शताब्दी में जीने के लिए मजबूर है उसके मन में सवाल उड़ता है क्या ये आजादी है क्या ये लोग चंत्र है ये मैं बटन दिवा करके सरकार बनाता हूं क्या ये सरकार है जो मुझे आजादी के सत्तर साल के बाद भी मेरे गाउं में बिजली नहीं पहुँचाती है और भाई यो भेनों ये 18,000 गावों को बिजली पहुँचाने का हमने बिड़ा उठाया अब करीब 2,000 गावों बचे हैं काम चल रहा है तेजी से 21 सदी की जिन्दगी जीने के लिए उनको आउसर मिला आज आज जी के 70 साल बाद आज भी चार करोर से जाना परिवार ऐसे हैं जिनके घर में बिजली का कनेक्शन नहीं है हमने भीड़ा उठाया है जब मातमा गांधी के 150 वी जैंती होगी तब तक इन चार करोर परिवारों में मुफत में बिजली का कनेक्शन दे दिया जाएगा उसके बच्चे पढ़ेंगे गरीबी से खिलाब लड़ाए लड़नी है तो गरीबों को एमपावर करना पड़ता है ऐसे अने एक सीजे हम लेकर के चल दिये हैं भायों बैनों कि रिफाइनरी भी यहां की तक्दीर भी बढ़लेगी यहां की तस्वीर भी बढ़लेगी इस मरू भूमी बे जब इतना बड़ा उद्योग चलता होगा आप कल पना कर सकते हैं कि कितने लोगों की रोजी रोटी का प्रबंध होगा और वो कारखने की चार दिवारी में रोजगार मिलता ऐसा नहीं है उसके बहारे चेंड चलता है अनेक्स उसके समर्थन में छोटे छोटे उद्योग लगते है इतने बड़े उद्योग के लिए इंफास्ट्रक्चर लगता है पानी पहुंचता है बिज़ी पहुंचता है गेस पहुंचता है अप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंचता है एक प्रकार से पूरे खेत्र की आर्थिक उसका मांदन बदल जाते हैं और जब इससे प्रकार के लोग आएंगे बड़े-बड़े बाबु यहां रहते होंगे तो अच्छे शिक्षा सांस्थान भी अपड़े आप वहां बनने लगेंगे जब इतनी बड़ी मात्रा में देश भर्चे लोग यहां काम करने के लिए आएंगे राजस्तान के नव जवान काम करने के लिए आएंगे कोई उदरपूर से आएगा, कोई मासवड़ा से आएगा कोई भरतपुर चे आएगा, कोई कोटा चे आएगा, कोई अलवर्च चे आएगा, कोई एजमेर चे आएगा तो उनके स्वास्त की सुविदा के लिए भी अच्छी आरोके की व्यवस्थाएं मनेगी जो पूरे इलाके का लाप करेगी और इसलिए भाईयो मैंनो पांच साल के भीतर-भीतर यहां कितना बड़ा परलाव आने वाला है इसका भली भाति अंदाज कर सकते हैं भाईयो बैनो आज मैं एक ऐसे कारकम को यहां आरंब करने आया हूँ जिसमें मेरा घाटे का सोदा है भारत सरकार के लिए घाटे का सोदा है पुराने सरकार वाला काम आगे बढ़ा होता तो भारत सरकार के खजाने में करीब करीब 40,000 करोड रुपे बच जाते हैं लेकिन ये बसुन राजी राज परिवार के सहुषकार तो है लेकिन राजस्तान का पानी पिने के कारण वो मारबाडी वाले भी सहुषकार है उन्होंने ऐसे भारत सरकार को जितना चूस सकती है चूसने का प्रयास किया है ये भारतिये जन्ता पार्टी में ही संभव होता है कि एक मुख्यमंत्री अपने राज्य के हित के लिए अपनी ही सरकार दिल्ली में हो तो भी अड़ जाएं और अपनी इच्छा मनवा करके रहे मैं बढ़ाई देता हूँ बस उन्राजी ने कि उन्होंने राजस्तान के पैसे बचाएं और भारत सरकार को योजना सही कैसे बने उसको करने के लिए उन्होंने प्रेदित किया और उसी का नतीजा है कि आज वसंद्राजी और धर्मंदर जी ने मिलकर के कांगज पर लटके हुई इस प्रोजेक्ट को जमीन पर उतारने का काम किया है मैं दोनों को बढ़ाई देता हूँ मैं राजस्तान को बढ़ाई देता हूँ और आप सबKO भी बहुत बहुत शुब काम राए देता हूँ मेरे साथ पूरी ताकत से बोले भारत माता की बारण मेर की थर्ति से अब देश को उर्जा मिलने वाली है ये डिफाइंदरी देश्ती उर्जा का प्रतिनी दित्व करने वाली है वो उर्जा यहीं से चल पड़े देश के हर कौने में पहुँचे यही सुपकामनाओं के साथ खमा गणी कि राजोषान की धर्ति के सुथा याक्रा की यादगार के रूप में शुथि चिन्य धेश करने के लिए मेरा आध्र है CMDHPCLG MK Surana से कर दो खुदा है कर दो खार यहीं बानिनी प्रधान मंत्री जी को स्विती चिन भेच कर रहे हैं CMDHPCL CMK सुराना बहुत बहुत धन्यवाद बानिनी प्रधान मंत्री जी का राजिस्थान के विकास को देश के विकास से जोडने के लिए आपका कोटी-कोटी बंदन मानिनी प्रधान मंत्री जी राजिस्थान को अपनी जडों से जोड़े रख इसके गौरों मस्तक को प्रगती के आस्मान तक कहचाने के प्रतीद द्रिड़ प्रतीट की माननी प्रधान मंद्री जी का हार दिख धन्यवाद और हार दिख आभार आप सभी से निवेधन हैं कि रुप्या माननी प्रधान मंद्री जी के पर स्थान करने तक आप सभी अपने ही स्थान पर रहें राजिस्थान वासियो बाड मेर वासियो प्रगती विकास हमारे स्वर हैं तरुनाई के गीत मुखर हैं हम गौरव का गान करेंगे मित्टी का सम्मान करेंगे हिम की रिषा संकल पहुदे में है मन में उमंगों की धारा स्वरनीम गरिमा मैं अदीध है उज्वल सुखद भविष्य हमारे स्वर वासिपर हैं